काम्यावी तक टूडेज जी के सीरीज में आपका स्वागत है हम बात कर लेते हैं कल पूछा गया अभ्यास का प्रसन का उत्तर के बारे में निम्रिक्त में से कौन सा इंडोनीसिया का सबसे प्रसिद पश्मी दीप है आपसन ए जावा दीप, आपसन बी लंबोक, आपसन सी समात्रा, आपसन डी बाली तो इसको तरह आपसन सी समात्रा हाली में भायत ने थॉमस कप के फाइनल में 14 बार के चेंपियन इंडोनीसिया को हरा कर इत्यास रच दिया है इंडोनेशिया दस्षिन पूर्व एसिया एवम हिंद और प्रसांत महसागर के बीच ओसनिया में सितित एक देश है इसमें 17,000 से अधिक दीप हैं जिसमें समात्रा सुलावेसी जावा आदी प्रमुख है इंडोनेशिया का सबसे पष्चमी और दूसरा सबसे बड़ा दीप समात्रा है इसलिए विकल्ब सी सही है आपको बता दें कि समात्रा दुनिया का छटा सबसे बड़ा दीप है तो हमारे इस अभ्यास प्रसन का उतर हो गया उप्सन सी समात्रा आज की सीरीज का पहला परसंट नैपाल निम्रिक में से किन भारतिय राज्यों के साथ सीमा साजा करता है एक उत्राखन दो सिक्किम तीन पश्चिम मंगाल दिये गए कूट का प्रियोग कर सही उत्तर चुनिये आप्शन एक केवल एक और दो आप्शन बी केवल दो और तीन आप्शन सी केवल एक और तीन आप्शन डी एक दो तीन तो इसको तरह आप्शन डी एक दो और तीन हाली में भारत के प्रिदान मंत्री ने बुद्ध जैन्ती के अफसर पर गौतम बुद्ध की जनम सतली लुम्बिनी नेपाल की यात्रा की नेपाल भारत का एक महत्पून पड़ोसी देश है जिसका छेतरपल 147-188 वर किलो मीटर और आबादी लगबग 29 मिलियन है नेपाल पांच भारते राज्जियो उत्राखंड उत्तरपरदेश बिहार पश्चिम बंगाल और शिक्किम के साथ लगबग 2850 किलो मीटर की सीमा साजा करता है इसलिए विकल्प D सही है तो हमारे इस परसन का उत्तर हो गया ऑप्शन D 1,2,3 अगला परसन हाल ही में समाचरों में रहा एंडोसलफान क्या है आप्शन A, COVID-19 की दवा, आप्शन B, मलेरिया का पहला टीका, आप्शन C, कीटनासक, आप्शन D, कपड़ा उद्योग में प्युक्त रासाइन तो इसका उत्तर है आप्शन C, कीटनासक हाली में सिप्रिम कोट ने एंडोसलफान कीटनासक पीडितों के लिए कोई कदम ने उठाने के लिए केरल सरकार को फटकार लगाई है एंडोसलफान एक आरगन नो क्लोरिक कीटनासक है इसलिए विकल्प सी सही है क्वास, काजू, फल, चाय आदी फसलों पर सपेद, मक्खी, एफिड, गय, किर्मी, आदी कीटों के नियंतरन के लिए इसका छड़काब किया जाता है एंडोसलफान के सेवन से सारे के विकली, कैंसर, जनम संबंदित विकाद जैसी बीमारी होती है भारत में सरवस्च नियाले ने 2015 में इसके हानिकारक स्वास्ते प्रभाव को हवाला देते हुए पूरे देश में एंडोसलफान के निर्मान, विक्री, उप्योग और निर्यात पर प्रतिवन्द लगा दिया था तो इस प्रकार हमारे इस परसन का उत्तर हो गया एंडोसलफान एक कीटनासक डवाई है उप्सन सी अगला प्रसन कांची पुरम सहर के संबंद में निमलिक कत्रों पर विचार कीजिए एक यह सहर काविरी नदी के टट पर सितित है दो यह सहर छटवी और साथवी सताबदी में पल्लब वन्स की राजदानी था वप्यक कत्रों में से कौन सा या से सही नहीं है या है अप्सन एक और दो दोनों ऑप्सन डिने तो एक नहीं दो तो इसमें से ऑप्सन ए सही के वजियए केवल एक गलत है काचिप्रम तमिलाइडू के उत्री पूर्वी टटपर सितित है जो चैने सेर से सटा हुआ है काचिप्रम अपनी राजसी मंदिर वास्तुकला और रेशम की साड़ियों के लिए प्रिसिद्ध है यह सेर बेगावती नदी के टटपर सितित है इसलिए कथन एक सही नहीं है परलवों ने इस छेत्र को चटवी और साथवी सतावदी के बीच अपनी राजधानी बनाया था इसलिए कथन दो सही है तो हमारे इस प्रकार इस प्रिसन का उत्तर हो गया आप्शन एक गलत है सामिल है एक राजिस्तान दो मद्य परदेश तीन माचल परदेश चार उत्तराखन दिए गए कूट का प्रियोकर सही उत्तर चुनिए आप्सन एक केवल एक तीन और चार आप्सन बी केवल दो और तीन आप्सन सी केवल तीन और चार आप्सन डी एक दो तीन और चार तो इसका उत्र है आप्सन डी एक दो तीन और चार यमुना के घरते जल सतर के कारण हाली में बिविन जल उपचार सेंटरों में जल उत्पादन में लवग 25% की गिरावट आई है यमुना नदी गंगा नदी की एक प्रमुक साइक नदी है यमुना नदी प्रिनाली का जल ग्रहन उत्तर परदेश उत्तराखन हिमाचर परदेश हरियाना राजिस्तान मद्द परदेश और दिल्ली राजियों के कुछ हिस्से को कवर करता है इसलिए विकल्ब डी सही है इसकी महत्मून साइक नदी में चंबल सिंद बेतवा कैन आदी सामिल है तो इस प्रिकार हमारी इस प्रिसन का उत्तर हो गया ऑप्सन डी एक दो तीन और चार अगला प्रिसन भायत का 52 वाट टाइगर रिजर्ब रामगड विश्डारी निमलिक में से किस राज्ये में सितित है आपसन ए राजिस्तान आपसन बी करनाटक आपसन सीक महाराष्ट आपसन डी उत्र परदेश तो इसका उत्तर है आपसन ए राजिस्तान हाली में रामगड विस्दारी वन्यजीब अभ्यारन को टाइगर रिजर्ब के रूप में अधिसूचित किया गया है इसे जुलाई 2021 में केंद्रिये परियावरन वन और जलवायू परिवर्तन मंत्रालिये दोरा मंजूरी दी गई थी यह भारत का 52 टाइगर रिजर्ब और रन्थंबूर सरिस्का मुकंद्रा के बाद राजिस्तान का चौथा टाइगर रिजर्ब है इसलिए विकल्ब ए सही है आपको बता दें की 2019 की गन्ना के मतावित भारत में लगबग 2967 बाग थे तो इस प्रकार हमारे इस प्रसन का उत्तर हो जाता है रामगड विश्दारी टाइगर रिजर्ब जो 52 नम्मर का है वह राजिस्तान ओप्सन ए में सही है अगला प्रसन कनेरी गुफा किस राज्ये में सिते थें आप्सन ए महाराष्ट आप्सन बी आंदरपर्देश आप्सन सी करनाटक आप्सन डी ते लंगाना तो इसको तरह आप्सन ए महाराष्ट केंजिय प्रियतन संस्किर्ट और पूरतर छेत्र विकास मंत्री सिरी जी किसन रेड़ी ने पुद्ध पूर्निमा के अफसर पर कनेरी गुफाओं का उदगाटन किया कनेरी गुफाओं महाराष्ट के संजे गांदी राष्ट उद्ध्यान बोरी वली के जंगलों में सितित हैं इसलिए विकल्प ए सही है कनेरी गुफाओं में 110 से अधिक विविन रॉक कट मोनो लिथिक उत्खलन सामिल हैं प्राचीन सिलालेक में किर्शनागिरी या कानागिरी के रूप में जाने जाने वाले कनेरी का साब्दिक अर्थ होता है काला परवत तो इस प्रकार हमारे इस परसन का उत्तर होगा कनेरी गुफाओं ऑप्सन ए महाराष्ट में सितित हैं अगला प्रसन रोगानू रोधी पिर्तिरोध यानि की AMR के बारे में निमलिक कतनों पर विचार कीजिए कतन एक AMR मानवता के सामने सीश-दस वैस्विक सारवजिनिक स्वास्थे खत्रों में से एक है दो रोगानु रोधी में केवल एंटिवायोटिक और एंटिवायरल सामिल है उपिक में से कौन सा यसे कथन सही है यह है उप्शन एक केवल एक उप्शन भी केवल दो उप्शन सी एक और दो उप्शन डी ने तो एक नहीं दो तो इसका उत्तर है option c एक और दो दोनो जै बिविता होड़ सपोर्ट के रूप में आहता प्राप्ट करने के माप रंड में साइध प्रिसन गलत हो गया है चलो इससे बता देते हैं प्रिसन गलत हो गया है तो इसका जो आंसर होगा वो होगा option c इसका विसलेशन नहीं तो अगला प्रसन है जै बिविता होड़ सपोर्ट के रूप में आहता प्राप्ट करने के माप रंड में सामिल है एक इसमें सतानिक रूप से कम से कम पंद्रह सो समभेहनी पौदे होने चाहिए दो ये अपनी प्रात्मिक देशी प्रनस्पतियों को का काम कम से कम सत्र परसेंट खोचुके हैं उप्यूक्त मैंसे कौन सा यथ से कतर्थन सही है यह运 ऐपीसन 1 केवल ऐ़क आप्सन 2 केवल दो और सी एक आप्सन 2 ने तो एक नहीं दो ते इसको तरह है आप्सन सी तमिलाइडू का नजरायन टेंक पक्षी अभ्यारन तिरुपुर जिले में से एक सनक्सित पक्षी बिहार हाट स्पोर्ट है इसमें 25 अपरेल को तमिलाइडू के सत्रवे पक्षी अभ्यारन के रूप में गोशित किया गया था ये प्रत्वी के सबसे जैविक रूप में समर्द अभी तक खत्रे वाले सत्लिय छेत रहें विस भर में 36 मान्यता प्राप जैविविता होट स्पोर्ट हैं भारत में 4 जैविविता होट स्पोर्ट हैं हश्मी गहाट, हिमालियान, इंडो वर्मा और सुडान जैविविता होट स्पोर्ट के रूप में अरहता प्राप्त करने के लिए एक चेत को दो सक्त माप डंडो को पूरा करना होगा पहला समवहनी पौदों की कम से कम 1500 सतानिक प्रजातियां सामिल हों इसलिए कथन एक सही है दूसरा अपनी प्रात्मिक देशी बनस्पति को कम से कम 70% खो चुके हों इसलिए कथन दो सही है तो इस प्रकार हमारी इस प्रजान का उत्र होगया उप्शन सी एक और दो दोनो अगला प्रजान भारतिये दूर संचान नियामक प्रादिकरन है प्रजान मंत्री न आज भारतिये दूर संचान नियामक प्रादिकरन बोले तो ट्राई के रज़त जैनती समारो के अब्सरपा आईजित कारिकरम को सम्मोदित किया ट्राई की सताप में एक अधेनियम द्व़ारा की गई जिसे भारतिय दूरसंचार नियामक प्रादिकरन अधी ने 1997 में कह जाता है इस परकार यह एक वैदानिक निकाय है इसलिए विकल्ब भी सही है यह दूरसंचार सेवा को नियंतरित करता है जिसमें दूरसंचार सेवाओं के लिए ट्रैफिक का निर्दारन संसोधन की भी सामिल है तो इस परकार हमारे इस परसंचार को त्रोजाता है ओप्सन बी सावन धिक निकाय अगला परसंच थोक मुलिय सूचकां किस के दोरा जारी किया जाता है ऑप्सन 1 राष्ट्य संकी की कारी करम ऑप्सन B स्रम और रोजगार मंत्रा लेए ऐप्सन C वानेजिया और उद्द्योग मंत्रा लेए हाली में जारी आंकडों के मतावित अप्रेल 2022 के लिए मुद्रा सिपर्ति की वार्षिकदर 15.08 परसें थी जबकि अप्रेल 2021 में यह 10.74 परसें थी उच्च मुद्र सिपर्ति मुखे रूफ से कच्चे पेटरोलियम और प्राकर्टिक गैस खादवस्तों और रासनिक उत्पाद आदि की कीमतों विर्दी के कारण बनी हुई है थोक मुल्य सुचकांक उद्योग और आंत्रिक वैपार संबर्धन विवाग के आर्थिक सलाकार कारियल ने दौरा जारी किया जाता है डी पी डबल आई टी वांजकिय उद्योग मंत्राले का एक महत्पून विवाग है इसलिए विकल्प सी सही है अब हम बात करते हैं आज का अभ्यास प्रशन क्या है क्रूज सम्मिलन 2022 का आयजन निमलिक्त में से किसके द्वारा किया गया है और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को सेयर करें लाइक करें लाइक करें लाइक करें और इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में जरूल दें जब तक के लिए आप सुरक्षित रहें पढ़ते रहें कल मिलते हैं अन्य नए प्रसनों के साथ